दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि जब भी आपकी fanuc की ड्राइव या मोटर के साथ कभी भी आपको एक्सेस अब नॉर्मल करंट देखने को मिलता है कोई भी एक्सेस में, तो वहाँ पे हमने one of the probable cause आपको बताया था कि केबल खराब हो जाती है। तो केबल में आपको पता होगा पावर केबल में दो कनेक्टर होते हैं। एक कनेक्टर जो होता है वो हमारा मोटर साइड लग जाता है और दूसरा कनेक्टर जो होता है हमारा वो लगता है ड्राइव पे, उसके पावर सेक्शन पे, जहाँ पे हमारा 440 वोल्ट जो हमें चाहिए होती है मोटर को रन करने के लिए वो नॉर्मली आती है। तो मोटर के ऊपर आप कनेक्टर देखते होंगे, एक एनकोडर कनेक्टर होता है और एक पावर कनेक्टर होता है। तो देखा होगा आपने ड्राइव पे भी पावर केबल का कनेक्टर भी लगता है और साथ में एनकोडर केबल का भी कनेक्टर लगता है। जो मोटर साइड कनेक्टर होता है कुछ इस तरीके से होता है और जो यहाँ पे drive connector होता है कुछ इस तरीके से आता है, उसमें पिंस भी आती है। अब drive connector में दोस्तों क्या ध्यान रखना है अपने को, यहाँ पे जब ड्राइव में आप इसको डालते हैं तो यहाँ पे लॉकिंग रहती है साइड से और उसको पुश करके वो निकलता है। यहाँ पे drive connector जो ड्राइव के साइड होता है उसमें चार पिन नॉर्मली होती हैं, वो यू वी डब्ल्यू आप बोल लीजिए या फिर L one, L two, L three और एक अर्थिंग की रहती है। इसमें देखिए एक स्लॉट आपको दिख रहा होगा, एक खांचा सा दिख रहा होगा, जो कि जब इस कनेक्टर में इसको डाला जाता है तो यहाँ पे एक प्लास्टिक का ग्रुप होता है जो कि उस खांचे में जाके इस केबल की पिंस को लॉक कर देता है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे जो हमारे कनेक्टर पे ए वन, ए टू और बी वन, बी टू लिखा रहता है। तो ये चार जो पॉइंट होते हैं उसमें तीन हमारे फेस डल जाते हैं, यू वी डब्ल्यू और चौथे में अर्थिंग आ जाता है। उसको एज पर ड्राइंग हम पावर कनेक्टर और जो मोटर साइड कनेक्टर है और ये, ये वाला जो drive side connector है उस तरीके से हम ड्राइंग को देख के वहां पे जोड़ सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम ये आती है, कई बार हमने देखा है कि ड्राइव के एंड से कनेक्टर जो होता है, ड्राइव का एंड कनेक्टर होता है, वहां पे ये केबल निकल नहीं पाती है और नहीं निकलने के चक्कर में क्या होता है कि लोग इसको आ, या कोई भी अनस्किल ऑपरेटर या हो सकता है जिसको पता ना हो वो खींचने की कोशिश करता है और उसके चक्कर में हमारे जो कनेक्टर होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप आसानी से, देखिए आसानी से इन केबलों को निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या करना है, यहाँ पे एक्चुअली ये जो पिंस होती हैं, जैसे कि मैंने बताया था आपको, ये स्लॉट में फंसी रहती हैं। अब ये स्लॉट में से कैसे आपको निकालना, देखिए ये यहाँ पे एक मेटल का पार्ट है जो पिन है और एक प्लास्टिक का पार्ट आपको दिख रहा होगा। तो इन दोनों के बीच में आपको एक पतली पिन की मदद से उस प्लास्टिक के पार्ट को पिन के अंदर से रिमूव करना है, पुश करना है, ताकि प्लास्टिक का पार्ट पीछे हो जाए ग्रुप से और यहाँ पे आपका जो पिन्स है वो आराम से निकल जाए, जो आप ये कनेक्टर कनेक्टिंग पिन्स है वो आराम से निकल जाए। तो देखिए किस तरीके से मैं डाल रहा हूँ, एक पिन की मदद से मैं इजीली यहाँ पे सारी मैंने केबलें बाहर निकाल ली हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे कोई बड़ी चीज़ आपको यूज़ नहीं करनी है, लाइक स्क्रू ड्राइवर वो आपको यूज़ नहीं करना है। वहाँ पे स्मॉल पिन की मदद से आप इसको पुश कर सकते हैं और कनेक्टर जो है ये चारों कनेक्टर आप आसानी से खोल सकते हैं। और फिर मैंने क्या करा, नई केबल यहाँ पे बनाई है, उसको सोल्डरिंग किया है इन पिन्स को। इन पिन को पहले क्रीम किया जाता है, फिर सोल्डर किया जाता है और ये आ, आसानी से इसमें जो कनेक्टर है उसमें आसानी से लॉक हो जाते हैं। उससे पहले मैंने यहाँ पे नंबरिंग कर ली थी कि जो हम मेरा यू वी डब्ल्यू कौन कौन सी केबल है, तो मैंने मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया था। और अर्थिंग का तो एक अलग ही केबल होता है, उसका कलर ही अलग रहता है। बाकी यू वी डब्ल्यू में नॉर्मली कलर सेम रहता है, बट वहाँ पे केबल के ऊपर लिखा रहता है, तो वही मैंने मार्क यहाँ पे कर लिया था क्योंकि वहाँ तक मेरी केबल छिली हुई थी। तो यहाँ पे जब आप इन पिन को कनेक्टर के अंदर डालेंगे तो एक आपको एक साउंड टक, एक साउंड आपको लॉकिंग साउंड वहाँ पे आ, सुनाई देगी। तो लॉकिंग साउंड सुनाई दे रही है तो इसका मतलब आ, जो जो पिन्स हैं वो कनेक्टर में अच्छे से लॉक हो रही है। आप उसको डबल चेक करने के लिए कनेक्टर से खींच के भी देख सकते हैं, थोड़ा सा हल्का सा पुश करके आप देख सकते हैं। अगर ये लॉक हो रही है प्रॉपरली तो इसका मतलब आपका कनेक्टर सही है। अगर ये लॉक नहीं हो रही है तो कभी भी आपका हाथ जब लग सकता है पावर केबल में तो ये बाहर निकल सकता है। तो आपको ही ध्यान रखना है कि जो ये पिन्स हैं वो अच्छे से लॉक हो जाएं। एक टिक की साउंड आपको सुनाई देगी, लॉकिंग साउंड, और वो वहाँ पे होगी। बाकी डबल चेक करने के लिए आप वहाँ पे हल्का सा खींच के देख सकते हैं। तो ये देखने के बाद आपने देखा होगा कि किस तरीके से हमने पावर कनेक्टर को लगाया है। तो दोस्तों ये पावर कनेक्टर अगर आप इसको जानते हैं कि किस तरीके से खुलेगा, किस तरीके से पिन बाहर आएंगी, तो आप बिना डैमेज करे आसानी से केबल चेंज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर नहीं पता होगा आपको तो कई बार ये कनेक्टर डैमेज हो जाता है और आपके पास कनेक्टर नहीं होने की कंडीशन में फिर कई देर तक आपकी मशीन ब्रेकडाउन हो सकती है। दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा इंडिया तभी तो स्किल बनेगा इंडिया।